Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Groww Me NSE BSE क्या है, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग trading stock market सीखना चाहते हैं तो आप हमारा व्हाट्सअप चैनल फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। अब देखिए एनएसई के बारे में आपने सुना होगा, बीएसई के बारे में आपने सुना होगा। यहाँ पे जैसे कि देखिए मैं ये स्टॉक को बाई करना चाहता हूँ तो क्वांटिटी में क्या बीएसई से बाई करना चाहता हूँ या फिर एनएसई से आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इनकी फुल फॉर्म के बारे में आपको पता होगा, बीएसई मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, एनएसई मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और जितनी भी आपकी इंडिया में कंपनी है, दो कंपनी है एनएसई और बीएसई। अब एनएसई में काफ़ी सारे स्टॉक है और बीएसई में भी काफ़ी सारे स्टॉक है, ठीक है। तो ये समझिए कि जितनी भी अपने stock market चलती है ना, जैसे कि आपने अपना कोई भी कंपनी आपका, अब आप उसको stock market में लिस्ट करना चाहते हैं तो आप एनएसई के पास जाएंगे या फिर बीएसई के पास जाएंगे। ये समझ लीजिए कि वो एक मेन प्लेयर है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएस बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो कि इस मार्केट के किंग है, कि मार्केट stock market इन्हीं का है, समझ लीजिए नेशनल स्टॉक एनएसई का और बीएसई का, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा इनके बारे में पढ़ना है तो आप आर्टिकल भी पढ़ सकते हैं, NSE BSE details in Hindi, ठीक है। एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है जिसे बीएसई के रूप में संक्षिप्त किया गया, जबकि दूसरा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है जिसे एनएसई के रूप में जाना जाता है। ये भारत के दो सबसे बड़े स्टॉक एक्सचेंज है, एशिया के सबसे बड़े जापान, चीन और हांगकांग के बाद सबसे बड़े हैं, ठीक है। तो ये एक स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है। एनएसई और बीएसई के बीच आप वो देख सकते हैं, एन कौन सा सबसे अच्छा निफ्टी या बीएसई, कौन सा सबसे अच्छा निफ्टी है या बीएसई। तो आप ये पूरे आर्टिकल्स यहाँ पे देख सकते हैं। एनएसई और बीएसई में अंतर आप लोग देख सकते हैं। कब स्टार्ट हुआ था, बीएसई अठारह सौ पचहत्तर में स्टार्ट हुआ था और एनएसई आपका हुआ था उन्नीस सौ बयानवे में, ठीक है। तो I hope आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।